हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे Logic Paheliya चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम लाए हैं आपके लिए जासूसी पहेली। हमारी आज की जासूसी पहेली है, एक दिन पप्पू अपने घर पे अकेला होता है और बहुत बोर हो रहा होता है। तभी पप्पू अपने घर से बाहर जाता है और बाहर जाकर अपने सभी दोस्तों को बुलाता है। पप्पू के सभी दोस्त आते हैं और फिर पप्पू अपने दोस्तों के साथ में फुटबॉल खेलता है। फुटबॉल खेलते खेलते पप्पू और उसके दोस्त थक जाते हैं तो सभी लोग आराम करने के लिए अपने घर चले जाते हैं। थोड़ी देर के बाद जब सभी वापस आते हैं तो देखते हैं कि पप्पू के दोस्त गोलू को किसी ने मार दिया है और फिर तभी तहकीकात के लिए इंस्पेक्टर को बुलाते हैं। इंस्पेक्टर वहाँ पर आते हैं और सबसे एक एक करके पूछताछ करते हैं। मोनू कहती है कि मैं घर जाने के बाद टीवी देख रही थी और मोलू कहता है मैं घर जाने के बाद सो गया था और चीकू कहता है मैं घर जाने के बाद नाश्ता कर रहा था और पप्पू कहता है मैं घर जाने के बाद अपनी मम्मी से बातें कर रहा था। दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं इनमें से झूठ कौन बोल रहा है? किसने गोलू को मारा है? इसका आंसर हमें कमेंट करके बताइए। इसका आंसर देने के लिए आपको मिलते हैं दस सेकंड और आपका समय शुरू होता है अब। गोलू को पप्पू ने मारा है। आइए देखते हैं कैसे। पप्पू कहता है कि मैं घर पे जाके अपनी मम्मी से बातें कर रहा था, जबकि पप्पू तो घर पे अकेला था और वो बोर हो रहा था, इसीलिए पप्पू अपने दोस्तों के साथ खेलने गया था। इसका मतलब है कि पप्पू झूठ बोल रहा है, पप्पू ने ही गोलू को मारा है। दोस्तों, आपको हमारी आज की जासूसी पहेली कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी करें। Thank you.